Hello everyone, आज के वीडियो में एक बार फिर ब्रेन ब्लूमर पर आप सभी का स्वागत आज का वीडियो है फूट प्रिंस विदाउट फीट के बारे में जिसे लिखा है फेमूस राइटर हरबर्ड जॉर्ज वेल्स यानि H.G. वेल्स ने कहानी है एक वैग्याने ग्रिफिन की क्या थे ग्रिफिन के सपने और क्या आविश्कार करना चाहते थे वो आईए जानते हैं कहानी शुरू होती है जब दो लड़के कीचड से भरे दो पैरों के ताजे निशान देकर आश्चेरे चकित रह जाते हैं वे घूर कर देखी रहे होते हैं कि उन्हें एक और ताजा निशान दिखाई देता है उन्हें गली में और कदम दिखते हैं और उसके बाद वो निशान गायब हो जाते हैं ये पैरों के निशान थे वैग्यानिक ग्रिफिन के ग्रिफन ने हाल ही में मानव शरीर को पारदर्शी या ट्रांस्पिरंट बलकि यूँ कहें कि गायब करने का तरीका खोज लिया था उसने कुछ जड़ी बूट्टिया निगल नी थी और अब उसका शरीर शीशे की तरह पारदर्शी हो चुका था ग्रिफन कानून को ना मानने वाला व्यक्ति था उसका मकान मालिकों से बिलकुल पसंद नहीं करता था बलकि उसने तो ग्रिफन को घर से निकालने की भी कोशिश की बदले में ग्रिफन ने उस घर को आग लगा दी जिसमें वो रहता था घर से भागने के लिए उसने कपड़ उतारे क्योंकि कपड़ों में वो दिख सकता था अब उसके पास ना तो धन था ना घर ना ही कपड़े वो बेघर आवारा बन चुका था उन दोनों लड़कों ने इसी गायब ग्रिफिन के पैरों के निशान देखे थे क्योंकि ग्रिफिन दिखाई नहीं दे रहा था इसलिए लड़के उसे पकड़ ना सके इस समय ठंड का मौसम शुरू हो चुका था ग्रिफिन बिना कपड़ों के ठंड से ठिटूर रहा था इसलिए गलियों में घूमने के बजाए उसने गर्मी पाने के लिए लंदन के एक बड़े स्टोर में घुज जाना बहतर समझा स्टोर में उसने बॉक्सस खोले गरम कपड़े पहने जूते, ओवर कोट और हैट पहना लिकिन वो अब भी अद्रिश्य था उसने होटल में मास और कॉफी भी ली किराने के स्टोर से खाना, मिठाई और शराब ली बादने वहीं स्टोर के अंदर ही रजाईयों के धेर पर वो सो गया सुबह स्टोर खुलने तक उसकी आँख नहीं खुली थी नौकरों के स्टोर में आने पर ग्रिफिन ने भागना शुरू किया नौकर भी उसके पीछे भागे लेकिन अपने कपड़े उतार कर फेग देने के कारण वो बच कर भाग पाया यहां से वो एक नाटक कंपनी में घुस गया जहां उसे कुछ कपड़ों के मिलने की उम्मीद थी सर्दी से कापता हुआ वो ड्रेरी लेन में चला गया जल्दी ही उसे एक ठीक ठाक दुकान मिल गई उपर जाने के थोड़ी देर बाद जब वो वापिस आया तो उसने पूरे चेहरे और माथे पर पत्टिया लपेट रखी थी आँखों पर काला चश्मा नकली नाक लगाए ग्रिफिन ने दुकान दार पर आक्रमन किया और उसका सारा धन लूट लिया इसके बाद वो लंदन से आई पिंग चला गया जहां पर मिसिस हॉल की सराई में उसने दो कमरे किराय पर ले लिये ठन के मौसम में गाउं की सराई में एक अजनभी के आने पर सभी गाउंवासियों को बहुत आश्चर्य हुआ सराई की मालकेन मिसिस हॉल चाहती थी कि इस अजनभी से थोड़ा सा मेल जोल बढ़े ताकि वो उसके और उसके अजीब से व्यवहार के बारे में सब जान सके लेकिन ग्रिफिन ने उन्हें कडाई से ये समझा दिया था कि उसे किसी की दखल अंदाजी पसंद नहीं साथ ही उसने ये भी कह दिया कि एक हाथसे की वज़े से उसके चेहरे पर काफी चोटे आई थी इसलिए उसके चेहरे पर पत्टिया बांधी गई है ग्रिफिन का चुराया हुआ धन जादा समय तक नहीं चल सका और उसने मिसस हॉल को ये कहकर टालना शुरू किया कि उसे कुछ पैसा जल्दी ही मिलने की उमीद है लेकिन जब काम नहीं चल सका तो ग्रिफिन ने एक बार फिर खुद को अद्रिश्य कर लिया रात के समय वो गाउं के पादरी के घर में घुज गया पादरी की नीन खुल गई और उन्होंने चोर को आत्म समर्पन करने को कहा लेकिन कोई दिखाई ही नहीं दिया जिसे वो पकड़ सके उन्होंने देखा कमरा तो खाली था लेकिन डेस्क को किसी ने खोला था और उनका धन भी गायब था पादरी के लिए अपनी आँखों पर यकीन कर पाना ना मुमकिन था दूसरी और मिस्टर और मिसिस हॉल सुबह जल्दी उठ गये थे ग्रिफन के कमरे को खोला देख उन्हें ताज़ब हुआ कमरे में जाकर देखने पर उन्हें कोई न दिखा लेकिन ग्रिफन के कपड़े और पत्टियां कमरे का सामान सबस्त्व्यस्त फैला पड़ा था अचानक मिसिस हॉल को उनके कानों के पास किसी की सांसों की आवाज सुनाई दी फिर पलंग उपर उठा और अपने आप उनके चेहरे पर जा लगा दोनों पती-पत्नी दर के मारे भागने के लिए मुड़े यहां तक कि एक कुर्सी ने उन्हें कमरे से बाहर धकेल दिया मिसिस हॉल चिलाते हुए गिरी उन्हें यकीन हो चला था कि कमरे में भूत थे जल्दी ही सभी को पादरी के घर चूरी होने का भी पता चल गया अजीब से दिखने वाले और अजीब सी हरकतें करने वाले वैग्यानिक पर सभी को शक हुआ जैसे ही उसने नकत पैसे देने की कोशिश की लोगों का शक यकीन में बदल गया क्योंकि पहले तो वो कह चुका था कि उसके पास पैसे ही नहीं थे गुप चुप तरीके से गाओं के सिपाही को बुलाया गया लेकिन मिसस हॉल सिपाही का इंतजार ना कर सकी वो खुदी गृफिन के पास चली गई और उससे जाकर पूछा कि उपर वो कुर्सी के साथ क्या कर रहा था वो जानना चाहती थी कि भला बंद कमरे में वो गुसा कैसे इस पर गृफिन बहुत गुसा हुआ और चिलाने लगा यहां तक कि उसने पट्टियां, चश्में, नकली, नाक, आदी सब फेक दिये एक बार फिर वो गायब होने लगा दरे हुए लोगों के सामने एक बिनासिर का आदमी था जल्दी ही सिपाही मिस्टर जैफिर्ज भी आ पहुँचे उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया था कि किसी बिनासिर वाले आदमी को गिरफतार किया हो लेकिन उनके सामने और कोई चारा भी नहीं था उन्हें गृफिन को पकड़ने की कोशिश करनी पड़ी और गृफिन ने एक-एक कर अपने कपड़े उतार कर फेकने शुरू कर दिये अब सिपाही को एक ऐसे इंसान से संघर्ष करना था जिसे वो देखी नहीं सकता था कुछ लोगों ने सिपाही की मदद करनी की भी कोशिश की लेकिन गृफिन से उन्हें सिर्फ घूंसे मिले अंत में जेफर्ष बेहोश हो गए उन्हें पकड़ो पकड़ो की आवाजें आती रही लेकिन गृफिन ने खुद को आजाद कर लिया था और कोई नहीं समझ सका कि आखिर उसे कहां से पकड़ा जाए अगर आपने भी पढ़ी है ऐसी कोई और कहानी या देखी है ऐसी कोई भी मूवी तो कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं ओप यू लाइक दे वीडियो खीप लर्निंग और हाफ पन थैंक्स पर वाचिंग